जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में रामनवमी पर हुए विवाद को लेकर यूनिवर्सिटी की कुलपति प्रोफेसर शांति श्री धूलिपुड़ी पंडित ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा कि लोगों में JNU को लेकर एक गलत धारणा है। मैं लोगों की इस धारणा को सही करना चाहती हूँ कि हम टुकड़े टुकड़े नहीं हैं। JNU में पद संभालने के बाद मैंने किसी को भी इस तरह बात करते नहीं देखा। हम एक राष्ट्रवादी इकाई हैं। न्यूज एजेंसी एएनआई से बात करते हुए कुलपति शांति श्री धूलिपुड़ी पंडित ने कहा कि वो विश्वविद्यालय में रामनवमी पर कावेरी छात्रावास के मेस के मेन्यू को लेकर एबीवीपी और लेफ्ट के बीच हिंसक झड़प हुई। दरअसल यूनिवर्सिटी में रामनवमी पर हवन कराया जाए या नहीं और खाने के मेन्यू को लेकर विवाद था। ये विवाद छात्रों के दो, दो समूहों में हुआ। इस मामले की प्रॉक्टोरियल जांच के आदेश दे दिए गए हैं और रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि ये जांच एक निष्पक्ष जांच होगी। आपको बताते चलें कि 10 अप्रैल को एबीवीपी और लेफ्ट यूनियन ने एक दूसरे पर चिकन पकाने को लेकर कैंपस में हिंसा भड़काने का आरोप लगाया था। सोशल मीडिया पर मारपीट की वीडियो और तस्वीरें भी शेयर की गईं। वामपंथी समूह का इल्जाम है कि रामनवमी पर चिकन पकाने को लेकर एबीवीपी के लोगों ने वामपंथियों के साथ मारपीट की। वहीं एबीवीपी ने दावा किया है कि वामपंथी छात्रों ने उनके रामनवमी प्रार्थना समारोह पर हमला किया। इस बीच JNU के छात्रावास मेस में मांस पहुंचाने वाले मीट विक्रेता ने बताया कि कुछ छात्रों ने उसे फोन किया और कहा कि रामनवमी पर विश्वविद्यालय के कावेरी छात्रावास में चिकन की आपूर्ति नहीं की जानी चाहिए। बहरहाल इस मामले में अभी जांच जारी है। आप बने रहें हमारे साथ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें।